आज हम बात करेंगे हिंदुओं के सबसे प्रिय पर्व नवरात्र का एवं इसके सर्वोपरि महत्व का कारण भी आपको बताएंगे। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने में अपना योगदान जरूर दें। नवरात्र एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है नौ रातों का समय। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान श्रद्धा भाव से जगत जननी आदिशक्ति मां durga के नौ रूपों की पूजा भक्ति की जाती है। साल में चार बार Navratri आते हैं, माघ, चैत्र, आषाढ़ और अश्विन। इनमें से माघ और आषाढ़ में आने वाले Navratri को गुप्त Navratri कहा जाता है। शारदीय Navratri का महत्व सर्वोपरि है क्योंकि इसी समय देवताओं ने दैत्यों से परास्त होकर शक्ति की प्रार्थना की थी। उनकी पुकार सुनकर देवी मां प्रकट हुई और दैत्यों के संहार करने पर देवी मां की स्तुति देवताओं ने की थी। शारदीय Navratri का व्रत श्री राम ने रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए किया था एवं महाभारत काल में पांडवों ने भी श्री कृष्ण के परामर्श पर इसी पावन बेला पर मां durga की उपासना विजय के लिए की थी। तब से शारदीय नवव्रत उपासना का क्रम चला आ रहा है। इन्हीं कारणों से यह महत्वपूर्ण Navratri के रूप में मनाई जाती है। Navratri के नौ दिनों में दैवीय तत्व अन्य दिनों की तुलना में हजार गुना अधिक सक्रिय रहता है। इस समय ब्रह्मांड में विद्यमान अनिष्ट शक्तियां नष्ट होती हैं और ब्रह्मांड की शुद्धि होने लगती है। अगले अध्याय में हम बात करेंगे नवरात्र के पहले दिन की महत्वपूर्णता के बारे में। तब तक बने रहिए हमारे साथ।